हेलो स्टूडेंट, कैसे हो? हम आज 10.5 एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं। तो 10 पॉइंट एक्सरसाइज से पहले हमने जो थ्योरम यूज की थी वो थ्योरम हम यहाँ अप्लाई करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट स्टार्ट करते हैं। क्या गिवन है? In a figure A B C are three points on a circle with centre O. ये हमारे पास क्या है? एक सर्कल है, सेंटर क्या है? ओ है। A B C three point है। Angle B O C, angle B O C ये वाला जो एंगल है ये कितने का है? थर्टी डिग्री का है। And A O B, A O B ये कितने का है? नाइन्टी डिग्री का है। If D is a point on the circle other than the arc, जो ये जो हिस्सा है ये आर्क है, इस आर्क के अलावा ये पॉइंट है, ये क्या है? इस आर्क पे ये डी पॉइंट है। Is on the circle of the arc A B C, find angle A D, यानी कि ये वाला एंगल हमें क्या करना है? फाइंड आउट करना है। तो हमें कल ही ये पढ़ा था कि किसी भी सर्कल के ऊपर अगर सेंटर पे बना एंगल क्या होता है? डबल होता है किससे? अदर देन आर्क। यानी कि अगर इसको देखें तो angle A O C is equal to angle A O B plus angle B O C, तो ये कितने का है? सिक्सटी डिग्री, ये कितने का है? थर्टी डिग्री, तो ये कितने का हो गया? नाइन्टी डिग्री। तो यानी कि एंगल ए ओ सी का हाफ इज इक्वल टू कौन सा होगा? एंगल ए डी सी। ये हमें कल पढ़ा था, यानी कि ये एंगल क्या होगा? हाफ होगा इस एंगल सेंटर से बना। तो ये कितने का है? नाइन्टी का। तो ninety upon two is equal to angle A D C is equal to forty five degree. तो ये हो गया हमारा forty five answer. So next question हम करते हैं, क्या गिवन है हमारा? A chord of a circle equal to the radius, यानी कि एक कोड है, ये कोड मान ली हमने पी क्यू, ठीक है, equal to the radius of the circle, find the angle subtend by the chord at the point on minor arc and also the point of major arc. तो कह रहा है कि माइनर आर्क में बना एंगल आपको ये बताना है, और major arc, sorry major arc में बना एंगल ये, और माइनर आर्क में ये, क्योंकि ये क्या है पी क्यू, ये जो आर्क है वो छोटी है, और ये जो आर्क है पी ए क्यू ये क्या है? मेजर आर्क है, ठीक है, ये है मेजर और ये क्या है? माइनर। तो कह रहा है कि दोनों ए और बी, यानी कि हमें एंगल कौन सा निकालना है? एंगल पी ए क्यू, और क्या बताना है हमें? एंगल पी बी क्यू, ये दोनों हमें फाइंड आउट करने हैं, ठीक है। क्या होंगे? तो सबसे पहले तो क्या दिया है, पी क्यू है वो किसके, यानी कि P Q is equal to O P is equal to O Q. तो ये क्या हो गया हमारे पास? Equilateral triangle, triangle O P क्यू क्या होगी? इक्विलेटर ठीक है, इक्विलेटर ट्रायंगल होगी ये। इक्विलेटर ट्रायंगल होगी तो सभी कोण कितने के होंगे? 60 डिग्री के। तो angle P O Q is equal to कितना हो गया? 60 डिग्री। तो हमें पता है रिमेनिंग आर्क में बना एंगल कितने का होता है? हाफ होता है। तो ये वाली प्रॉपर्टी लगा देंगे, क्या होगा? Angle half of P O Q is equal to किसके इक्वल होगा? पी ए क्यू के, पी ए क्यू के। ठीक है, तो ये कितने का है? 60। तो 60 हाफ ऑफ 60, तो कैंसिल आउट हो गए 30। तो angle P A Q is equal to कितना हो गया? 30 डिग्री। ठीक है, तो एक एंगल तो हमने फाइंड आउट कर लिया। अब दूसरा एंगल हमें पता है, ये चार पॉइंट है हमारे पास पी ए क्यू, तो ये क्या हो जाएंगे? साइक्लिक हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। ठीक है, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल कौन सी हो जाएगी? ए पी बी क्यू, क्योंकि सर्कल पे चार पॉइंट हैं और उनसे एक क्वाड्रिलेटरल बनी है, तो वो क्या है? साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है। और साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल का हमें पता है अपोजिट का सम क्या होता है? 180 होता है। तो कौन से का? P A Q, angle P A Q plus कौन सा हो जाएगा? बी का P B Q, P B Q is equal to कितना होगा? 180 डिग्री। जबकि हमें पता है पी ए क्यू का कितना है answer? 30 degree plus P B Q is equal to कितना दे रखा है? 180 डिग्री। इसको इधर लेके गए तो क्या मिलेगा हमारे पास? P B Q is equal to 180 degree negative 30 degree, कितना मिलेगा? Angle P B Q is equal to कितना आ जाएगा? 150 डिग्री। तो उसने हमें क्या मांगे थे? दो एंगल मांगे थे, एक तो P O, P A Q और पी बी क्यू। तो पी बी क्यू तो पी ए क्यू तो ये रहा हमारे पास और पी बी क्यू ये रहा हमारे पास। ठीक है, दोनों एक कितने का है? 30 का और एक कितना है? 150 का। तो किसी भी बच्चे को यहाँ तक दो क्वेश्चन में कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं।